वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI Tuition में। दोस्तों आज की डेट में जो एग्ज़ाम होने वाला है EMPLOYABILITY स्किल का '2nd year का, इसका जो है पूरा पेपर लेकर हम आ चुके हैं। तो आप सभी अगर एग्ज़ाम देने वाले हैं तो वीडियो को जो है कंप्लीट देखिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपका आने वाले दिनों में जो है EMPLOYABILITY स्किल का जो पेपर है तो आप सभी वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। हिंदी तथा इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पेपर आता है, तो आप सभी के लिए जो है पेपर हिंदी तथा दोनों लैंग्वेज में यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं, पहला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा गया है। जब आप फीडबैक प्रदान करते हैं तो श्रोता को बताएं कि आप क्या प्रदान कर रहे हैं। सुझाव या सुधार के लिए रचनात्मक प्रतिक्रिया या टिप्पणी या फिर नकारात्मक प्रक्रिया। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सेकंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, पीपीई का जो है पूरा नाम पूछा गया है। तो पीपीई का जो पूरा नाम होता है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होता है, इसका राइट आंसर होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है, भेंट देकर उत्पादकता बढ़ाई दे दी बढ़ाई जा सकती है। क्या देखकर जो है उत्पादकता को बढ़ा सकते हैं? प्रोत्साहन, प्रशिक्षण और नौकरी का अनुभव, केवल प्रशिक्षण या केवल जॉब साइट का अनुभव। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, बीआईएस का जो है पूरा नाम पूछा गया है। बीआईएस का पूरा नाम क्या होता है? ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड होता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा चार का ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, तो ये ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्वेश्चन पूछा गया है, पांचवा क्वेश्चन है, केवल 30 सेकंड में स्मार्ट और शक्तिशाली तरीके से अपना परिचय देना क्या कहलाता है? केवल 30 सेकंड में अपना जो है परिचय देना क्या कहलाता है? त्वरित काल, भाषण या लिफ्ट पिच, एलिवेटर पिच या बीप बीप केस। तो ये क्या कहलाता है? एलिवेटर पिच कहलाता है। पाँच का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। छठा क्वेश्चन देखिए, छठा क्वेश्चन पूछा गया है, जो चीज़ें हमारे नियंत्रण में हैं और जो हमारे नियंत्रण में नहीं हैं उनकी पहचान करने में करने करने से हमें होने की मदद मिलती है। क्या मदद मिलती है? तो हमारे अंदर जो है इसमें आत्म जागरूकता पैदा होती है। तो बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, इस दौरान आईटीआई के प्रशिक्षु उद्योग में पेशेवर से मिलते हैं। तो किसके दौरान जो है आईटीआई के प्रशिक्षु जो होते हैं ये उद्योग में पेशेवर से मिलते हैं, किसके दौरान मिलते हैं? तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। इंटर्नशिप और शिक्षुता के दौरान जो है यहाँ पर मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए आठवां यहाँ पर पूछा गया है। आठवां क्वेश्चन पूछा गया है, आपका असाइनमेंट आपकी कक्षा के कक्षा के अन्य लोगों की तरह जो है नहीं है, तुम पढ़ाई क्यों नहीं कर रहे हो, ये जो है किसका उदाहरण है? तो ये किसका उदाहरण है आप सभी को बताना है। तो यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर है option number B, negative feedback का ये उदाहरण होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौवां देखिए यहाँ पर पूछा गया है, इस यहाँ पर एक खाली स्थान दिया गया है, इसको जो है आप सभी को भरना है। इंग्लिश लिटरेसी का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए दसवां क्वेश्चन क्या पूछा गया है। हाँ, दसवां क्वेश्चन पूछा गया है, जब आप कंपनियों उसके नियोक्ताओं के बारे में जानने के लिए लिंक्डइन को एक्सप्लोर करते हैं, उद्योग अपडेट प्राप्त करने के लिए आप आदि आप इसमें जो है एक्सप्लोर कर रहे हैं, तो ये क्या कहलाता है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है option number B, second option यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पावर पॉइंट जो केवल टेक्स्ट शीर्षक और बुलेट प्रूफ को प्रदर्शित कर, करता है, यह जो है कौन सा व्यू होता है? तो ये कौन सा व्यू होता है? यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि ये आउटलाइन व्यू के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया बारह नंबर का, एम एस पावर पॉइंट में न्यूनतम जूम आकार जो है कितना होता है? न्यूनतम कितने परसेंट तक जूम कर सकते हैं? तो ये कितने परसेंट तक कर सकते हैं? टेन परसेंट तक कर सकते हैं। और मैक्सिमम जो है ये चार सौ परसेंट होता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए यहाँ पर, जब आप किसी मौजूदा वेब पेज का पता टाइप करने के बाद है इंटर या स्पेस बटन दबाते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड आपके लिए क्या बनाता है? चार्ट बनाता है, हाइपरलिंक बता बनाता है या हेडर एंड फुटर बनाता है? तो क्या बनाता है? ये जो है हाइपरलिंक को बनाता है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, आदत बनने में कितने दिन लगते हैं? आदत बनाने में जो है बनने में कितने दिन लगते हैं? तो कितने दिन लगते हैं? यहाँ पर जो है मैक्सिमम इक्कीस दिन लगते हैं। तो इक्कीस दिन बाद जो है आपकी आदत यहाँ पर पड़ जाती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है, सोशल मीडिया में हम अपनी भावनाओं और भावा भावनाओं को व्यक्त करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो सोशल मीडिया में किसका यूज करते हैं? इमोजी का यूज करते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number सोलह देखिए, यहाँ पर पूछा गया है, माउस के दो बटनों के बीच स्थित व्हील का प्रयोग जो है किया जाता है। जो आपने देखा हो माउस माउस के बीच में जो है बटन होती है, इसको जो है आगे पीछे पेज को आगे पीछे करने के लिए करते हैं। तो इस यहाँ पर ऑप्शन जो है कौन सा हो जाएगा? सेलेक्ट आइटम को क्लिक करने के लिए यहाँ पर ये नहीं होगा, शट डाउन करने के लिए भी नहीं किया जाता, वेब पेज पर क्लिक करने के लिए भी नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो है इसका प्रयोग पेज को स्क्रॉल करने के लिए किया जाता है। सत्रह नंबर का क्वेश्चन देखिए, पूछा गया है इंटरनेट पर किसी व्यक्ति के बारे में सब कुछ जैसे फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर प्रोफाइल को क्या कहते हैं? तो इसे जो है ऑनलाइन प्रोफाइल कहा जाता है या डिजिटल प्रोफाइल यहाँ पर कहते हैं। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखिए, पूछा गया है यहाँ पर रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, तो यहाँ पर क्या भरा जाएगा? तो यहाँ पर जो भरा जाएगा बॉक्सेस भरा जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा गया है, गुणवत्ता प्रबंधन प्रणाली समस्या समाधान के लिए कुछ उपकरणों का उपयोग करती है, निम्नलिखित में से कौन उनमें से एक नहीं है? तो ये इनमें से कौन सा नहीं होता है? फोर डी और फोर एस तरीके। तो यहाँ पर सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर भरना है आप सभी को इंग्लिश लिटरेसी का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर क्या भरते हैं, हिम और हिज भरते हैं। तो राइट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए पूछा गया है, एक संगठन के भीतर, एक संगठन के भीतर संचार, संचार वरिष्ठों के साथ होता है और मित्रों और सहकर्मियों के साथ हो सकता है। तो ये जो है किस प्रकार का संचार होता है? तो इक्कीस का जो राइट आंसर है यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, औपचारिक और अनौपचारिक संचार ये होता है। तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए बाईस नंबर का, अल्प विराम, पूर्ण विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, ये सभी जो है किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये सभी जो है विराम चिन्ह होते हैं। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर है, जब आप किसी प्रशिक्षु से पेचकस उधार लेते हैं तो आपको क्या करना कहना चाहिए? जब आप किसी दोस्त से जो है पेचकस को लेते हैं तो क्या कहेंगे? तो क्या आप मुझे अपना पेचकस दे सकते हो, ऐसा ही कहेंगे। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option number A correct answer हो जाएगा। चौबीस नंबर का क्वेश्चन है, सीपीयू से सूचना प्राप्त करने वाला उपकरण किस प्रकार का उपकरण होता है? सीपीयू से सूचना जो प्राप्त करता है कौन प्राप्त करता है? आउटपुट डिवाइसेस प्राप्त करते हैं, जैसे हो गया मॉनिटर। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सीपीयू में सूचना को भेजता कौन है? तो ये जो है इनपुट डिवाइसेस भेजती हैं, जैसे कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, और यहाँ पर कई सारे जो इनपुट डिवाइसेस होती हैं ये जो है सीपीयू में सूचना को भेजती हैं। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है, press the end of presentation. Presentation PowerPoint presentation को एंड करने के लिए किस कुंजी को दबाते हैं? तो ये जो है ई एस सी कुंजी को प्रेस करते हैं। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो चुके हैं। तो इसके बाद जो है हम आपके लिए वर्कशॉप कैलकुलेशन का भी आज का जो पेपर है अपलोड कर देंगे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि अस्सी परसेंट ऐसे लोग हैं जो कि सब बिना सब्सक्राइब करके देख रहे हैं। तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.